तुम लोग सभी बोलते हो कि भैया जो वीडियोस है वो जल्दी जल्दी ड्रॉप कीजिए सारे चैप्टर की और लाइक target भी नहीं पूरा करते हो। लिटरली पाँच हज़ार लोग वीडियो देख रहे हैं बट लाइक target जो है छोटा सा वो कोई नहीं पूरा कर रहा।
लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पाँच हज़ार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हज़ार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।
तो लाइक target ज़रूर पूरा करो। इस वीडियो का भी लाइक target है वन के लाइक्स का, जिसके बाद मैं तुरंत वीडियो डाल दूँगा और मैथ्स की भी कुछ ऐसी वीडियोस बनाने की सोच रहा हूँ। लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें बता दूँ कि तुम लोगों में से काफी लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
तो भाई देखो रुलाओ मत, जाके फटाफट सब्सक्राइब कर लो और instagram पे भी फॉलो कर दो, यहाँ पर हैंडल दिख रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी गई है। तो आज जो हमारा चैप्टर है metals and non metals, इसको पूरे चैप्टर को हम लोग अभी खत्म करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट में। अब तुम लोग ये सोच रहे होगे कि पंद्रह मिनट में चैप्टर खत्म करना तो आसान है, बट क्या इसमें हम वो सारी चीजें पढ़ेंगे? तो यहां पर मैं तुम्हें सबसे पहले बता दूं कि जो एनसीईआरटी है ना अपना, मैं उसे हमेशा से एक किंग मानता हूं, क्योंकि अगर आप सीबीएसई बोर्ड्स के बच्चे हो या फिर अगर आप किसी भी स्टेट बोर्ड के बच्चे हो तो वहां पर आपका ना जो एनसीईआरटी में दी गई चीजें हैं वही ज्यादातर पूछी जाती है। और एनसीईआरटी में आपको जितनी भी चीजें दी गई हैं टॉपिक बाय टॉपिक, उसे इस पूरी वीडियो में कवर किया गया है सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट में। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोगों को अगर इस चैप्टर के नोट्स चाहिए, previous year question चाहिए या फिर important question चाहिए तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लो, वो आपको वहां पे मिल जाएगा। बहुत लोग सबसे पहले बोलते हैं कि भैया हमें metals and non metals की हमें डेफिनेशन बता दो। अब देखो तुम्हें मैं एक बहुत ही नॉर्मल सी चीज बताता हूं। If you want the definition of metals and non metals तो बहुत सिंपल है, उसकी चार प्रॉपर्टीज उठा के लिख दो and here you can make your definition. तो metals and non metals की डेफिनेशन बनाना बहुत ज्यादा ईजी है। तो चलो हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्रॉम फिजिकल प्रॉपर्टी। अब मान लो हमें metals की बात की जाएगी तो हम लोग ऐसा बना सकते हैं उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी देख के कि metals are the substance which conduct electricity and heat and they are magnetic material and also they are they appear shiny. तो हम ये सारी चीजें बोल के इसे बना सकते हैं। तो चलो सबसे पहले हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टीज को पढ़ते हैं। देखो यहां पर सबसे पहला फिजिकल प्रॉपर्टी है अपीयरेंस, ठीक है। जो metals होते हैं वो शाइनी होते हैं और जो non metals होते हैं वो जनरली, जनरली डल होते हैं। अब ये चीज तुम्हें पता होगा शाइनिंग क्या होता है और डल क्या होता है। और अगर रूम टेम्परेचर पे उसकी स्टेट की बात करें तो मेटल जो है वो लिटरली हमेशा जनरली सॉलिड होते हैं, लेकिन मरकरी नहीं। मरकरी आपने देखा होगा वो एक लिक्विड होता है क्योंकि वो आपके थर्मोमीटर के अंदर भी प्रेजेंट होता है, है ना। और यहां पर अगर आप बताओगे तो यहां पर कुछ है जो सॉलिड है, कुछ गैस है और कुछ लिक्विड भी है, ठीक है। यहां पर ब्रोमाइन जो होता है वो एक लिक्विड होता है। अगला अगर बात करें डेंसिटी का तो इनकी डेंसिटी जनरली हाई होती है, ठीक है, क्योंकि ये हैवी होते हैं, थोड़े से फील भी हैवी करते हैं, लेकिन इनकी डेंसिटी लो होती है क्योंकि इसका बहुत सारा चीज है लाइक इंटरमोलिकुलर स्पेस और ये सारी चीजें देख के इसकी डेंसिटी जनरली लो होती है और इसकी काफी ज्यादा हाई होती है।
स्ट्रेंथ की बात करें तो मेटल्स जनरली स्ट्रांग होते हैं और non metals जनरली वीक होते हैं। अगर आपको मैं बोलूं एक लोहा तोड़ने को और आपको बोलूं मैं एक लकड़ी तोड़ने को, आप समझ ही जाओगे कि कौन तोड़ना ज्यादा आसान है और कौन तोड़ना ज्यादा हार्ड है। मैलिएबल और ब्रिटल क्या होता है, यानी कि अगर मैं नॉर्मल वर्ड में बोलूं तो यहां पर दो चीजें आपको पढ़नी है, मैलिएबल एंड डक्टाइल। ठीक है, what is malleable and what is ductile. तो मैलिएबल का मतलब होता है थिन शीट में कन्वर्ट हो जाना, और जो डक्टाइल होता है उसका मतलब होता है थिन वायर्स में कन्वर्ट हो जाना। ठीक है, thin sheet and thin wires. अब तुम लोग बोलोगे कि थिन शीट कैसे, जैसे हम लोग जो प्लेट यूज कर रहे हैं वो मेटल का बना है, ठीक है, तो वो मैलिएबल हुआ। और अगर डक्टिलिटी की बात करें तो हम लोग काफी सारे कॉपर वायर्स यूज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी वगैरह में, तो that is the property which is called ductility. अगर बात करें यहां पर हमारे एक मेटल गोल्ड की, तो you know कि गोल्ड के एक ग्राम से काफी बड़ा थिन वायर बना सकता है और काफी बड़ा थिन शीट भी बनाया जा सकता है। Conduction of heat and electricity की बात करें तो मेटल्स का लगभग हमेशा गुड ही होता है, मतलब गुड ही होता है, लेकिन इनका पुअर होता है। लेकिन अगर इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो ग्रेफाइट एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, and you know this very well. ठीक है, अगर मैग्नेटिक मटेरियल की बात करें तो मटेरियल्स में अगर मेटल में बात करें तो इसमें आपको आयरन, कोबाल्ट और निकल जो होते हैं वो मैग्नेटिक मटेरियल होते हैं, मैग्नेट से जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं, नॉन मेटल में कोई भी नहीं होता। और अगर साउंड कहे, अगर सोनोरिटी की बात हो रही है यहाँ पर, सोनोरिटी की कि साउंड कैसा प्रोड्यूस करते हैं, तो ये जो है ये एक रिंगिंग साउंड प्रेजेंट करते हैं और ये डल साउंड, यानी कि सिंपल मैं आपको बताता हूं, आप क्या करो, एक आप आयरन को मारो, ठीक है, और आप ऑन द अदर हैंड एक वुड को मारो, तो आपको समझ आ जाएगा कि साउंड में क्या डिफरेंस है। Now let's come to the chemical property of metals. अब हमारे एनसीईआरटी बुक में non metals की केमिकल प्रॉपर्टी उतनी ज्यादा इंट्रोड्यूस नहीं करी गई है, एंड अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं आपको बताऊं तो नॉन मेटल की केमिकल प्रॉपर्टीज जल्दी आपको नहीं पूछी जाएगी, आप जान लो, अपने एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही आपके बोर्ड में क्वेश्चन उठते हैं। बाकी अगर मैं आपको एक नोट्स की लिंक अलग से भी डाल दूंगा इसके, जिसमें आपको नॉन मेटल की कुछ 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 रिएक्शन दी गई है, तो आप उसे देख लेना। यहां पर देखो केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल की बात करें तो सबसे पहला है कि what happen when metals burn in air. अब बर्न इन एयर हो रहा है तो आप लोगों को एक चीज पता होगा कि अगर हमें बर्न कराना है किसी भी चीज को तो वहां पर एक चीज का प्रेजेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है ऑक्सीजन। यानी कि अगर ऑक्सीजन नहीं प्रेजेंट रहेगा तो वहां पर बर्निंग नहीं होगी। बिल्कुल उसी तरीके से अगर मेटल को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हम लोग बर्न करते हैं ना तो वहां मेटल ऑक्साइड फॉर्म होता है। कितना सिंपल है, मेटल को ऑक्सीजन से करा और मेटल ऑक्साइड फॉर्म हो गया, है ना। जैसे कि यहां एग्जांपल ले लो, कॉपर को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न किया तो वो कॉपर ऑक्साइड बन गया, वैसे ही एल्यूमिनियम को किया तो वो एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन गया। अब आगे टू क्यों लगा हुआ है, थ्री क्यों लगा हुआ है, फोर क्यों लगा हुआ है, ये तुम्हें पता होगा, something which is called as balancing. अगले केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ चले तो what happen when metal reacts with water. काफी लोग पूछते हैं कि अगर मेटल को वाटर से रिएक्ट करेंगे तो क्या होगा। अब देखो अगर मैं तुम्हें सिंपल वर्ड में बताऊं तो तुमने कोई भी मेटल उठा लिया, ठीक है, और उसको तुमने वाटर के साथ रिएक्ट करा दिया। अब देखो इसमें तुम एक बहुत ही सेंस वाली बात है कि हर मेटल जो होंगे वो वाटर के साथ रिएक्ट जनरली नहीं करेंगे, ठीक है। तुम लोगों को लग रहा होगा कि सब कर जाएंगे, बट नहीं। अगर तुम काफी ऐसे मेटल्स हैं जिनको कि तुम उठाओगे, बिकॉज ऑफ देयर प्रॉपर्टीज कह लो कि वो वाटर से जनरली रिएक्ट नहीं करते। अगर मेटल है भाई तो सिंपल सा बात है, वो बंदा ठोस होगा ही और मजबूत होगा ही, ठीक।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल।
तो यहाँ देखो, यहाँ पर भी लिखा हुआ है कि but all metals do not react with water which is a fact, है ना। अब यहाँ देखो मेटल जो है वो वाटर के साथ रिएक्ट करेगा ना तो वो मेटल ऑक्साइड बनाएगा और साथ ही में हाइड्रोजन फॉर्म हो जाएगा। लेकिन अगर हम लोग उसी मेटल ऑक्साइड को और भी ज्यादा रिएक्ट कराएँगे वाटर के साथ तो वो मेटल हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। अब सिंपल सा लॉजिक है ना, मेटल को अगर वाटर के साथ रिएक्ट कराया तो मेटल ऑक्साइड बन गया, हाइड्रोजन डिस्प्लेस हो गया, अलग हो गया। लेकिन वही अगर हम लोग वहाँ पर मेटल ऑक्साइड को दोबारा अगर वाटर से रिएक्ट कराते हैं तो that will became as metal hydroxide. यहाँ देखो दो तुमको यहाँ पर दिए होंगे, सोडियम और पोटेशियम। और अगर मैं तुम्हें अभी पीछे लेके जाऊँ ना यहाँ पर, तो यहाँ पर तुम लोग एक गौर करोगे, यहाँ पर मैंने एक्सेप्शन, एक्सेप्शन इन मेटल लिखा है K and N A. K and N A are the most reactive metals, जो कि ना बहुत सारी चीजों में तुम्हें एज एन एक्सेप्शन दिखेंगे। जैसे इस रिएक्शन की ही बात कर लो, यहाँ पर देखो के और एन ए जो है ना वो लोग एक्सोथर्मिक रिएक्शन करते हैं। What is exothermic reaction? वो रिएक्शन जिसमें बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस हो जाए, है ना। तो ये ऐसे होते हैं ना कि इन्हें तुम इन्वायरमेंट के भी कांटेक्ट में नहीं रख सकते क्योंकि ये हाईली रिएक्टिव मेटल्स में से एक है, इसीलिए इनको केरोसिन के अंदर रखा जाता है ताकि ये रिएक्ट नहीं करे। अगर आप इन्हें कोल्ड वाटर के अंदर भी डाल देते हो ना तो ये बहुत ही वायलेंटली रिएक्ट करेंगे और यहां पर तुम्हें वो रिएक्शन दिख रहा है। They produce a lot of heat energy because of they produce because of they do exothermic reaction. यहां पर कैल्शियम एक ऐसा मेटल है जो कि थोड़ा लेस वायलेंट है, थोड़ा लेस वायलेंटली रिएक्ट करता है। हीट वहां जो है वो इतना इवॉल्व नहीं होता है कि हाइड्रोजन जो है वो फायर कैच कर ले। यहां पर जो हीट इवॉल्व होता है उसमें हाइड्रोजन जो होता है तुरंत फायर कैच कर लेता है, लेकिन यहां पर नहीं करता है क्योंकि हीट का क्वांटिटी उतना ज्यादा नहीं होता है। ठीक है, तो यहां पर कैल्शियम को हम लोगों ने जब रिएक्शन कराया ना तो वहां पर हम लोगों का ऐसा कुछ। Now let's come to what happen when metal reacts with acids. अब पिछले ही चैप्टर में ये चीज तुमने पढ़ ली है तो आई डोंट थिंक इसको पढ़ाने का कोई सेंस बनता है। We all know that whenever metal reacts with acid it form salt and hydrogen gas. अब यहाँ पर एक चीज ध्यान दो, यहाँ पर डाइल्यूट एसिड लिखा हुआ है। What do you mean by dilute acid? याद करो मैंने तुम्हें पढ़ाया था, अगर नहीं याद है तो कोई बात नहीं, दोबारा जाके एसिड बेस एंड सॉल्ट वाले लेक्चर को देख लो, मैंने अपलोड कर रखा है। और अगर तुम्हें याद है तो नीचे कमेंट जरूर करना कि what is dilute acid. Now let's come to how do metal reacts with solution of other metal. अब देखो एक चीज तुम लोगों को हमेशा से पता होगी और मैंने समझाया भी है एक चीज के बारे में, वो है displacement. How a reaction can occur, या फिर किस कैसे एक रिएक्शन में डिस्प्लेसमेंट देखा जा सकता है। अगर आप यहां देखो तो एक मेटल ए है और इसको हम लोगों ने दूसरे के सॉल्ट सॉल्यूशन के साथ रिएक्ट कराया है दूसरे मेटल के, तो यहां पर मेटल ए मेटल बी को डिस्प्लेस कर दिया और ये सॉल्ट सॉल्यूशन बन गया मेटल ए का और मेटल बी अलग हो गया। अब ये ऐसा हुआ क्यों? अब देखो कभी भी ऐसा होगा तो उसका सबसे बड़ा रीजन ये होना चाहिए कि जो ए जो है ना मेटल ए, वो मेटल बी के अकॉर्डिंग ज्यादा रिएक्टिव है, यानी कि metal A is more reactive than metal B, तभी वो उसे सॉल्ट, उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में से डिस्प्लेस करके वो उसका सॉल्ट सॉल्यूशन बन जाएगा और दूसरा मेटल जो है वो डिस्प्लेस हो जाएगा। Now let's come to the reactivity series. अब रिएक्टिविटी सीरीज का एक बहुत ही कॉमन चीज जो हमारे स्कूल में है, आपको आ, कुछ शॉर्टकट बताए जाएंगे। शॉर्टकट जैसे बैगन आलू गोभी थैला का ना का मा, ऐसा सा कुछ कुछ अजीब अजीब सा रिएक्शन। अब शॉर्टकट, अब मैं तुम्हें सिंपल बताऊं तो ऐसे अजीब अजीब से शॉर्टकट अगर तुम्हें नहीं याद होते हैं भाई, तो अपने दिन का थोड़ा दस मिनट दे के अलग से इसे याद कर लो भाई, क्योंकि वो सब चीज को तुम याद तो कर लोगे एक स्टेटमेंट को, बट एग्जाम के समय पता चला कि तुम यही सोचने में लग गए हो कि भैया आलू का मतलब एल्युमिनियम था या आलू का मतलब गोल्ड था, ठीक है। तो उससे बढ़िया जो है तुम उन स्टेटमेंट पर ना ध्यान देके तुम इसी तरीके से इसे याद करो। और अगर तुम्हें कुछ इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट इसका पता है ना तो वो भी नीचे कमेंट करो, सबसे अच्छे वाले को पिन करने की कोशिश करूंगा। तो यहां देखो, यहां पर ये रिएक्टिविटी सीरीज है। What does reactivity series show? यहां पर आपको सारे मेटल्स दिए गए हैं, काफी सारे, है ना। और इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है कि जो सबसे ऊपर वाले मेटल्स है that will be most reactive, और जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं रिएक्टिविटी डिक्रीज होते जा रही है, और सबसे नीचे में लीस्ट रिएक्टिव मेटल्स है like gold, silver, mercury, copper, hydrogen, ये कुछ लीस्ट रिएक्टिव मेटल्स में से एक है। धीरे धीरे रिएक्टिविटी उनकी बढ़ रही है and potassium and sodium are the most reactive metals. उसके बाद कैल्शियम उनसे थोड़ा कम, फिर मैग्नीशियम, अल्युमिनियम, ऐसे ऐसे ये कम होते जा रहा है नीचे जाते जाते। तो this is the reactivity series, इसे तुम याद कर लेना, तुम्हारे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, या फिर अगर रिएक्शंस भी तुम पढ़ रहे हो ना तो वहां पर कौन सा किसको डिस्प्लेस करेगा ना, वो तुम्हें इस रिएक्टिविटी सीरीज के थ्रू ही समझ आएगा। जब तुम इस रिएक्टिविटी सीरीज को पढ़ोगे तो तुम्हें समझ आ जाएगा कि कौन किसको डिस्प्लेस करेगा एक्चुअली में। Come to how do metals and non metals react. यहां पर हम लोग को पढ़ना है कि how does ionic compound form, लेकिन उससे पहले ये वाला चार्ट देख लो। ये तुम्हारे एनसीईआरटी बुक का चार्ट है। यहां पर तुमको दिया हुआ है सब कुछ की टाइप्स ऑफ एलिमेंट्स, कौन से नोबल गैसेस है, कौन से मेटल्स है, कौन से non metals है, उनकी एटॉमिक नंबर लिखी गई है और उनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा गया है। तुम लोगों में से काफी बच्चे होंगे जो कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं कर पाते होंगे। देखो मेरे भाई, कुछ नहीं, दिमाग में एक चीज डाल लो, टू एट एट, ठीक है। अगर तुमने ये दिमाग में डाल लिया तुम्हारा काम हो जाएगा। अगर इससे भी आगे जाना है तो टू एट एट एटीन कर लो। कैसे? तो देखो, मान लो कोई भी एक नंबर उठा लेना जिसका एटॉमिक नंबर मान लो इलेवन ही है, तो इलेवन से इसमें देते जाओ। मान लो यहां दो लोग बैठे हुए हैं तो दो लोग को इलेवन से निकाल के दे दिया, नौ बचा। अब यहां आठ लोग बैठे हुए हैं तो नौ में से आठ निकाल के दे दिया, अब एक हमारे पास बचा है, तो इसका क्या होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू एट वन। तो देखो यहां पर भी टू एट वन है। बिल्कुल उसी तरीके से कोई भी एक एटॉमिक नंबर उठा लो और उसको गरीबों में बांटना शुरू कर दो, जो लाइन से ऐसे ऐसे तुम्हारे बैठे हुए हैं झुंड बना के, और जितना तुम्हारा हो जाएगा वैसे तुम्हारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकल जाएगा। इट इज ईजी यार, बहुत ज्यादा ईजी है। इसके लिए तुम्हें बहुत कुछ पढ़ाया जाएगा, लेकिन तुम उसको अगर नहीं पढ़ पाते हो तो तुम ऐसे कर सकते हो। अब how does ionic compound form? अब देखो, किसी भी को भी ना स्टेबल रहने के लिए उसको उसकी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन होनी चाहिए, ठीक है। किसी भी एलिमेंट को अगर स्टेबल करना है ना तो उसको उसके नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में आना पड़ेगा।
नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन यानी क्या कि उसके ऑक्टेट पूरे हो रहे हो, यानी कि उसका जो आउटर मोस्ट सेल है ना वो भरा हुआ होना चाहिए। वो या तो यहाँ पर एट ही होना चाहिए, इससे ना कम इससे ना ज्यादा, ठीक है, उसे यहाँ पर एकदम भरा होना चाहिए। तो वो कैसे होगा, तो देखो यहाँ पर, यहाँ पर तुम्हें फॉर्मेशन ऑफ सोडियम क्लोराइड के एग्जाम्पल से समझाया जा रहा है। अब ये सोडियम है, सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 281। अब तुम देख सकते हो कि यहाँ पर एक वन है लास्ट में, यहाँ पर या तो एट होना चाहिए था लास्ट में, तभी ये तुम्हारे नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में आएगा। और यहाँ क्लोरीन है जिसका 287 है, इसको भी यहाँ पर 8 होना पड़ेगा, तभी ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में आएगा। अब यहाँ पर ना एक समझौता होगा, क्या कि ये जो है अगर ये सात और लेना चाहेगा तो बहुत एनर्जी की यूज पड़ेगी, और ये अगर सात लूज करना चाहेगा तो बहुत ज्यादा एनर्जी की लूज पड़ेगी। तो ये दोनों ना एक दोस्ती के कॉन्ट्रैक्ट के साथ आए कि तू मेरा एक ले ले तो मैं भी अपने नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में आ जाऊंगा टू एट बनकर, और तू अगर, और अगर ये एक ले लेगा इसका तो ये भी आ जाएगा अपने नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में, है ना, टू एट एट, और इस तरीके से दोनों स्टेबल हो जाएंगे। तो वहां पर उन लोगों ने यहां पर क्या करा, शेयरिंग कर ली, यानी कि इसने अपना जो एक इलेक्ट्रॉन था आउटर मोस्ट वाला, जिसको देख के ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में आ रहा था, उसने उसे दे दिया, और इसको जो एक चाहिए था इसने उससे लेके शेयरिंग कर ली, और यहां पर हमारा NaCl बना, सोडियम क्लोराइड बना, and this is the ionic compound. अगर हम लोग प्रॉपर्टीज की बात करें आयोनिक कंपाउंड की, तो आयोनिक कंपाउंड जो होते हैं ना वो जनरली सॉलिड होते हैं। उनका जो बॉन्ड है ना वो माइनस प्लस बॉन्ड के चलते बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है। माइनस प्लस बॉन्ड से अगर आप लोगों को मैं बताऊं तो प्लस का मतलब होता है देना और माइनस का मतलब होता है लेना। अब मान लो अगर आप बहुत ज्यादा दानी हो तो आप पे एक पॉजिटिव इमेज बनेगा, और आप अगर बहुत ज्यादा उधार लेते हो तो आप पे एक नेगेटिव इमेज बनेगा। आप इसे इस तरीके से समझ सकते हो। तो वैसे ही आयोनिक कंपाउंड जो होते हैं वो जनरली सॉलिड होते हैं, और इसमें ना ग्रेटर फोर्स होती है माइनस प्लस बॉन्ड के वजह से। और आयोनिक कंपाउंड जो होती है इसके हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होती है, क्योंकि अगर ये ज्यादा सॉलिड रहेंगे तो उसकी melting and boiling point high ही रहेगी। आयोनिक कंपाउंड जो होते हैं वो डिसॉल्व कर जाते हैं वाटर में। ये अगर सॉलिड स्टेट में रहेंगे ना नॉर्मली तो वो कभी भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेंगे, लेकिन अगर वही उनको ना पानी में मिला दो वाटर में तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि जो उनके इलेक्ट्रॉन्स है ना वो फ्लो करना शुरू कर देते हैं। अगर सिंपल वर्ड में बताऊं तो एक नमक ले लो, नमक को अगर तुम लोग ऐसे रखोगे तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा, उसे उसके मोल्टन स्टेट में ले लो या फिर उसे उसके पानी में मिला दो, जब उसके वो फ्लो करने लगेंगे तो वो वहां पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करना शुरू कर देगा।
बेटे ओ बेटे मौज कर दी। हाँ मौज कर दी वाह बेटे वाह। अरे वाह शेर हुआ तुम तो। अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई।
अब यही था तुम्हारा पूरा का पूरा chapter metals and non metals जो कि तुम्हारे इस बार में आने वाला है। आई होप कि तुम्हें ए टू जेड चीजें समझ आ गई हो, क्योंकि मैंने काफी अच्छे से और काफी बेस्ट तरीके से पढ़ाया है। मैं तुम्हें बता देता हूं नोट्स, previous year question और, uh, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ बड़े बड़े वाले नोट्स जो सो कॉल्ड होते हैं वो भी मैं तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। और instagram पे जाके फटाफट फॉलो कर लो, at the rate R I T U triple R A J, ठीक है। भाई को भी इन्फ्लुएंसर बनाना है। और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो कर दो, नहीं तो मार मार के dinasuar बना देगा। ये कोड तुम लोगों के लिए, जाओ और पूरी लगन के साथ एग्जाम के लिए तैयारी करो। इस वीडियो पे वन के लाइक्स कर देना, तभी मैं अगले चैप्टर की वीडियो डालूंगा और इस बार मैं श्योर हूं।
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।